अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम फ़रहान है और मैं Germany के शहर हाइडलबर्ग के अंदर कुछ टाइम से रहता हूँ। पिछले कुछ हफ्तों पहले मेरी एक पाकिस्तानी स्टूडेंट से मुलाकात भी हुई, इंटरनेट पे भी राब्ता हुआ। तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने बताया कि वो Germany पढ़ने आना चाहते हैं और वो अप्लाई कर रहे हैं। जो मसाइल उन्होंने अपने बताए उनसे अंदाज़ा हुआ कि पाकिस्तान के अंदर स्टूडेंट कंसल्टेंट्स काफ़ी परेशान करते हैं स्टूडेंट्स को और ना सिर्फ ये कि उनको परेशान करते हैं बल्कि उनसे पैसे भी ठीक ठाक ठगते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आ, कुछ बातें आप लोगों से ऐसी कर ली जाएँ जो कि बड़ी आसानी से हल हो सकती हैं। कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है जो आप लोगों को वहाँ बैठ के समझ ना आए। यकीनन कुछ मसाइल आते हैं, स्टूडेंट्स घबरा जाते हैं, लेकिन तमाम मसाइल का हल निकाला जा सकता है। मैं भी आप लोगों से रिक्वेस्ट की होगी कि आप लोग खुद से अप्लाई करें, स्टूडेंट कंसल्टेंट्स के थ्रू अप्लाई ना करें, क्योंकि उसके अंदर आपको नुकसानात ज़्यादा हैं, फ़ायदे कम हैं। एक तो ये कि आपको स्टूडेंट कंसल्टेंट्स मिसगाइड करते हैं अक्सर औक़ात। दूसरा ये कि जो उनके जेन्युइन चार्जेस होते हैं, जो कि वो अपनी मेहनत के लेना चाहें भी, वो उससे काफ़ी ऊपर चार्ज करते हैं। और कुछ एग्जांपल्स मैं आपको बताऊंगा आगे चल के, तो आपको अंदाज़ा होगा कि किस तरीके से स्टूडेंट्स को लूटा जा रहा है पाकिस्तान के अंदर। तो चलें स्टार्ट करते हैं कि किस तरीके से आपका प्रोसेस स्टार्ट हो सकता है और आप किस तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। देखें, सबसे पहले तो आपको अपने डॉक्यूमेंट्स पूरे करने पड़ेंगे जर्मन यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करने के लिए, जिसके बाद आपको डिग्री भी अटेस्ट करानी पड़ेगी अपनी एच से। आप किसी भी शहर में रहते हैं, आपको वहाँ से मौका मिलेगा कि आप एच की डिग्री अटेस्ट करा सकें। अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट्स तमाम मुकम्मल कर लिए हैं तो आपके पास अपॉर्चुनिटी होगी कि आप डायरेक्टली किसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करें या uni dash assist dot D E के थ्रू अप्लाई करें। Uni dot assist dot D E के अंदर आप एक ही वक्त में कई जर्मन यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप डायरेक्टली अप्लाई करते हैं तो फिर वो यूनिवर्सिटी और आपका अलग से मामला होता है। दोनों तरीके से अप्लाई किया जा सकता है। आप काम स्टार्ट करें, अगर किसी किस्म का कुछ मसला होता है तो मैं आप लोगों की मदद करने के लिए तैयार हूँ। कमेंट सेक्शन के अंदर अगर आप लोग मुझसे सवाल पूछते हैं तो जैसे जैसे आप मुझसे सवाल पूछेंगे मैं वैसे वैसे उनका पर्टिकुलर जवाब देता चला जाऊँगा। इस वीडियो को मैंने बहुत ही मुख्तसर रखना है क्योंकि ये मेरी पहली वीडियो है इस टॉपिक के ऊपर और मैं इसके ऊपर ख़ुद से कुछ ज़्यादा बोलना नहीं चाह रहा हूँ। आप लोगों के जो स्पेसिफिक मसाइल हैं वो आप ज़रूर डिस्कस करें तो फिर हम जो हैं वो चीज़ों को आगे बढ़ा सकते हैं। एक और चीज़ ये है कि जर्मन यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने के लिए आपको स्कॉलरशिप्स भी अच्छी खासी मिल सकती हैं। D W D dot D E की वेबसाइट पर अगर आप जाएँ तो यहाँ जर्मन गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप्स आपको मिल जाएंगी। यहाँ स्पेसिफिक प्रोग्राम्स हैं, इन प्रोग्राम्स में अगर आप इंटरेस्टेड हैं आप अप्लाई करें, कुछ टाइम लगेगा लेकिन आपको इसके अंदर फुली फंडेड स्कॉलरशिप मिल सकती है। अगर आप Germany आने के लिए प्लान करें, प्लानिंग करके आप थोड़ी सी लैंग्वेज सीख के आएँ, तो आप यहाँ पे बेहतर तरीके से जो है वो अपने मसाइल हल कर सकते हैं, डिग्री ले सकते हैं और उसके बाद अगर आप यहाँ पे मुस्तकिल सकूनत इख्तियार करना चाहें सो वो भी आप आसानी से कर सकते हैं। तो चलें, मैं इस वीडियो को मुख्तसर करता हूँ, यहीं पर ख़त्म करता हूँ। आप लोगों के जो सवालात हों वो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन सेक्शन में लिख के भेजें। मैं उनको इंडिविजुअली रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा और फिर हम देखेंगे कि हम जो नेक्स्ट वीडियो है वो हम किस टॉपिक पे बनाएं और कितनी लंबी हो वो video. Okay, thank you very much. खुदा हाफ़िज़।